एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने चैनल Jobs wale bhaiya में, और मैं शिवम ठाकुर। फ्रेंड्स बात करेंगे आशा कार्यकर्ता भर्ती 2022 बिहार के अंदर, इसके बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि अभी बहुत लोग मतलब स्टार्टिंग में ही वो हो जाएंगे कि अखबार में आया है तो ये बस अखबार में ही रह जाएगा, ऐसा कुछ मतलब कमेंट वगैरह करते हैं, ठीक है। आपका भी कहना सही है, मैं ये कहने नहीं कह रहा हूँ कि ये गलत है कि अखबार में आता है तो अखबार बाजी ही होती है गवर्नमेंट का या जो भी है, लेकिन न्यूज़ के तौर पे आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि आपको ही पता है फ्रेंड्स कि जो आशा कार्यकर्ताओं की जो भी भर्तियाँ हुई हैं इससे पहले मतलब पता नहीं चला होगा आप लोगों को कि कब निकला, कब सिलेक्शन हुआ, किसी को कुछ नहीं पता है कि नहीं, और कैसे होता है, इसमें क्या प्रोसेस है, कुछ नहीं पता है। ये वीडियो देख लीजिए फ्रेंड्स, आपको सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने आपको अच्छे से यहाँ पे बताने की पूरी कोशिश की है। तो लाइक करके हमें मोटिवेट कर दीजिएगा ताकि हम ऐसी ही सारी जानकारी आपको ससमय पहुँचाते रहें, ठीक है। तो उससे पहले मैं आपको फ्रेंड्स बताना चाहूँगा।
तो फ्रेंड्स मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ BIHAR POLICE चालक सिपाही भर्ती परीक्षा 2022 के लिए जो बेस्ट पुस्तक है तो वो है मार्केट में चक्षु प्रकाशन के द्वारा लॉन्च करी गई, जो आपके स्क्रीन पे फ्रेंड्स दिख रहा होगा, जो कि बिल्कुल नवीनतम पैटर्न पे आधारित है, जो बिल्कुल एक्सपर्ट के नज़र में सिलेबस को देखते हुए बनाया गया है फ्रेंड्स। जहाँ पे आपको फ्रेंड्स स्पेशली मिलते हैं 25 Practice Sets और साथ में उसको व्याख्या सहित उसका हल भी आपको मिल जाएगा। 2450 बहुविकल्पीय प्रश्न मिल जाएंगे, उसके फ्रेंड्स आपको पूरे सॉल्यूशन भी मिल जाएंगे। और यहाँ पे अगर आप इसको अच्छे से तैयारी करते हैं तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन ऑलमोस्ट लगभग लगभग तय है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसे अच्छे से तैयारी करिएगा। थोड़ा सा आपको मैं इसका पीडीएफ दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसका जो विषय सूची है, उसके बाद फ्रेंड्स आप सिलेबस का जो पार्ट है वो सारी चीज़ें आप इसको गौर करेंगे तो आपको देखने से ही समझ में आ जाएगा कि इसको बहुत ही स्पेशली डिज़ाइन करा हुआ है BIHAR POLICE जो कांस्टेबल परीक्षा होने वाली है 2022 में उसके लिए। तो जो भी इच्छुक कैंडिडेट हैं वो नज़दीकी किसी भी पुस्तक शॉप से जाके ये किताब खरीद सकते हैं। और आपको नहीं जाने की इच्छा है तो हमने लिंक लगा दिया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाइए और अपनी तैयारी को पुख्ता करिए फ्रेंड्स। बहुत सारे अगर आप दूसरी पुस्तक भी बना रहे होंगे प्रैक्टिस सेट तो इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे ये बेस्ट पुस्तक अभी तक मार्केट में साबित हो रही है।
तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग वापस आ चुके हैं इस वैकेंसी डिटेल में। तो देखेंगे कि यहाँ पे बिहार के अंदर छः हज़ार छियानवे पदों पे ये वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। तो इसमें दो प्रकार के पद बताए जा रहे हैं। एक तो फ्रेंड्स पहला पद है आशा फैसिलिटेटर। तो आशा फैसिलिटेटर के बारे में थोड़ा सा बताते हैं, जो आशा कार्यकर्ता है उन्हीं के देख रेख में काम करेंगे, ठीक है। तो आशा फैसिलिटेटर फ्रेंड्स तीन सौ चौरानवे पदों पे पूरे राज्य के अंदर ये भर्ती ली जाएगी और मुजफ्फरपुर के अंदर सैंतालीस पदों पे ये आशा फैसिलिटेटर का पोस्ट रखा गया है, ठीक। और मुजफ्फरपुर के अंदर निर्देशित किया गया है, आदेश दिया गया है कि जो वहाँ के जिला सर्जन है कि तीस सितंबर तक आपको ये प्रक्रिया पूरी कर लेनी है, ठीक है। तो ये जो आपको अखबार कटिंग दिख रहा है ये मुजफ्फरपुर के ही अखबार के कटिंग में आया था। तो इसका मतलब ये मत समझिएगा कि वहीं पे ये भर्ती निकाली गई है, क्योंकि इसको पढ़ेंगे तो इसमें ये स्पष्ट लिखा हुआ है कि पूरे सूबे में यानी कि पूरे राज्य के अंदर ये भर्ती ली जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं फ्रेंड्स इसका क्वालिफिकेशन और बाकी आगे देखेंगे, और सीट पहले देख लेते हैं। तो सीट छः हज़ार छियानवे पदों पे टोटल यहाँ पे आशा कार्यकर्ताओं की भर्ती ली जानी है, ठीक है। और क्वालिफिकेशन में थोड़ा सा अंतर है। पहले जो थी फ्रेंड्स वो आठवीं पास महिलाएं यहाँ पे आवेदन कर पाती थी, अब ये दसवीं पास कर दिया गया है। बड़ी बात नहीं है आज के टाइम पे फ्रेंड्स, कौन टेंथ पास नहीं होगा, ठीक है, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट होगा। पहले जो कम पढ़े लिखे लोग रहते थे तो आठवीं पास ठीक था, चलेगा। आज के टाइम पे तो ऑलमोस्ट जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट होंगे वो टेंथ पास होंगे ही, ऐसा मैं सोच रहा हूँ। अगर आप में से कोई आठवीं पास है तो कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करूँगा आप लोग के लिए भी कुछ आगे भविष्य में बताऊँ, ठीक है। तो टेंथ पास यहाँ पे क्वालिफिकेशन रख दिया गया। अब मैं थोड़ा सा काम के बारे में आपको बता दूं, आशा कार्यकर्ताओं के काम के बारे में, उसके बाद बताऊंगा कि कैसे सिलेक्शन होगा, किससे मिलना है। इससे पहले जो भी भर्तियाँ हुई उसके बारे में कुछ पता नहीं चला होगा। तो फ्रेंड्स, आशा कार्यकर्ता हैं जो भी महिलाएं हैं आपके पंचायत में या फिर जो पीएससी पे रहती हैं, प्राथमिक जो सेवा उपचार केंद्र है ब्लॉक्स में, वहाँ पे भी आपको आशा कार्यकर्ता दिखती होंगी। तो उन लोगों का काम है कि अपने जो नियरेस्ट जिन जिस क्षेत्र में उनकी ड्यूटी है वहाँ पे प्रसव वगैरह जो महिला का होता है उसमें हेल्प करना, किसी भी प्रकार का मेडिकल वगैरह जो सरकार की तरफ से सुविधा पहुँचाया जाता है वो सबको पहुँचाना, टीकाकरण करना, तो यही थोड़ा काम होता है। और बाकी जो कुछ योजनाएं, योजनाओं का पैसा आता है, कुछ योजनाओं का वस्तु सामान वगैरह आता है तो वो पहुंचाना होता है। वो आप लोग को ज़्यादा बेटर पता होगा, मुझे उतना पता नहीं है कि मैं, क्योंकि मैं शहरी क्षेत्र में रहता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये काम होता है, तो मैंने आप लोगों के लिए डिटेल निकाला है, तो थोड़ा बहुत आप लोग को बता दिया मैंने। बाकी फ्रेंड्स आपको इसका सिलेक्शन प्रोसीजर मैं बताना चाहूँगा कि जो बिहार का जो राज्य स्वास्थ्य समिति है उसने फ्रेंड्स सिविल सर्जन जो भी हैं आपके ज़िले के सिविल सर्जन, उनको आदेशित कर दिया होगा, क्योंकि जैसे अखबार की माने तो 30 सितंबर तक इनको पूरी कर लेनी है प्रक्रिया, ठीक है। तो आदेशित कर दिया होगा, तो अब सिविल सर्जन डायरेक्ट बहाली नहीं लेंगे, ठीक है। आप अखबार की कटिंग को पढ़ेंगे तो उसमें भी ये स्पष्ट किया हुआ है, सिविल सर्जन ये खुद से बहाली नहीं लेते हैं, वो जो आपके पंचायत के मुखिया हैं उनके थ्रू लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स जो मुजफ्फरपुर वाले हैं वो स्पष्ट जान लें कि मुजफ्फरपुर के अंदर फ्रेंड्स आपको इस अखबार कटिंग में सारा डिटेल दिया गया है कि किस में कितनी सीटें हैं। तो आप लोग क्या करिएगा, टेलीग्राम में ये जो है न्यूज़ कटिंग आप उसको जाके डाउनलोड कर लीजिएगा, telegram channel में मैंने डाल दिया है, अभी लिंक डाल दिया डिस्क्रिप्शन में, सभी कोई ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि फ्रेंड्स आपको वहाँ पे कुछ भी व्यर्थ नहीं मिलेगा, सारी चीज़ें जेन्युइन और जो ओरिजिनल चीज़ें हैं, जो ओरिजिनल वैकेंसियाँ हैं वही बताई जाएंगी। तो जो भी चाहते हैं कि उनको रेगुलर अपडेट मिलता रहे तो ज्वाइन कर लीजिए और ये भी आपको अपडेट मिल जाएगा। और यहाँ पे सीट वगैरह है छः हज़ार छियानवे आपको इसी कटिंग में दिया गया है कि पूरे राज्य में इतनी सीटें हैं, और यहाँ पे बहाली का प्रक्रिया क्या है वो भी लिखा हुआ है। तो ज़रूरी है आप लोग के जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हो कि ये आपको न्यूज़ कटिंग आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो <coughs> इनका जो बहाली होता है फ्रेंड्स, स्वास्थ्य जो आशा कार्यकर्ता हैं, एक तो फ्रेंड्स प्राथमिक हेल्थ सेंटर, जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर होता है, प्राथमिक उपचार केंद्र, उसमें भी ये लोग को ड्यूटी रहता है समटाइम्स, और जो पंचायत में रहती हैं उनको आपको पता ही है।
कि हेल्प करना होता है महिलाओं का, जो भी प्रसव के दौरान हो या फिर टीकाकरण हो या जो भी योजनाएं आती हैं उनको घर घर तक पहुंचाने का काम, ठीक है। तो सिलेक्शन प्रोसीजर पे अब आते हैं, क्योंकि सैलरी में सॉरी सैलरी पे आते हैं आपकी कितनी आपको यहाँ पे पैसे मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स अभी वर्तमान के टाइम में इन लोगों को पंद्रह सौ रुपये मिल जाते हैं और बाकी योजनाओं को देख लिया जाए तो आप समझ ही सकते हैं अच्छा खासा पैसा बच जाता है, वस्तुएं कुछ सामान भी बच जाता है। ऐसा मैं भी सुनने सुनने को मिलता है, कंफर्म नहीं हूँ, जो लोग ईमानदार होंगे बुरा मत मानिएगा, लेकिन अच्छा खासा मतलब उनके पास सेविंग्स हो जाता है, समझिए बात को, ठीक है। तो अब उसके बाद आता है फ्रेंड्स इसका सिलेक्शन प्रोसीजर। तो यहाँ पे लिखा है कि आपके पंचायत में जो मुखिया हैं उनसे संपर्क करना पड़ेगा और उसके बाद एक बैठक होगी, जो भी आपके गांव में सरपंच मुखिया जो भी लोग हैं बैठक में, जो जो सर्वसम्मति से जो लोग बैठेंगे उनके देखरेख में ये आवेदन लिया जाएगा, ठीक है। और आवेदन लेने के बाद उन्हीं के देखरेख में ये सिलेक्शन किया जाएगा कि किनको यहाँ पे रखना है। अगर मान के चलिए पाँच सीटें हैं और पाँच ही आवेदन पड़ते हैं तो सबका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन अगर ज़्यादा आवेदन पड़ गया तो उन्हीं के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप समझ जाइए उन्हीं के ऊपर डिपेंड करता है, तो इससे पहले भी क्या हुआ होगा तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। सोशल मीडिया पे ज़्यादा मैं खुल के तो नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन आप अपना अपना देख लीजिएगा आप लोग, जिनको भी अगर यहाँ पे पता चले कि करवाना है तो कैसे यहाँ पे सिलेक्शन आपका हो सकता है। आगे फ्रेंड्स आपको बता दें कि कैसे पता चलेगा कि ये भर्ती निकली है नहीं निकली है। तो आपको क्या करना है, आपका जो राज्य स्वास्थ्य समिति का ऑफिस है या फिर आप अपने जो नियरेस्ट स्वास्थ्य केंद्र है, जिला स्वास्थ्य केंद्र होगा, वहाँ जाके आप पता कर सकते हैं, या फिर जिनका जिला सिविल सर्जन से जान पहचान है वो ज़्यादा अच्छे से पता कर सकते हैं कि क्या है आगे का प्रोसेस, कितनी सीटें हैं आपके डिस्ट्रिक्ट में। तो ये फ्रेंड्स जैसे हम लोग को पता चलेगा तो हम लोग वीडियो तो ज़रूर बना देंगे। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मैं अक्सर दिया दे दिया करता हूँ, तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। और अब मैं समझता हूँ कि सारी जो इन्फॉर्मेशन है आपको वो मैंने कंप्लीट कर दी है, ठीक है। तो ब्लॉक लेवल पे, पंचायत लेवल पे ये वैकेंसी निकाली जाएगी। तो ब्लॉक लेवल पे आपको पीएससी है जो प्राइमरी हेल्थ केंद्र है उसमें बहाली होगी, और बाकी जो पंचायत है उसमें आपको ऐसे ही घर घर जाके करना पड़ता है काम, ठीक है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको सारा इन्फॉर्मेशन मैंने एक वीडियो में कंप्लीट देने की कोशिश की है। वीडियो अच्छी लगी होगी फ्रेंड्स तो लाइक कर दीजिएगा, पहली बार है तो सब्सक्राइब बेल आइकन दबा लीजिएगा। एज यूजुअल जो सब कोई बोलता है मैंने भी बोल दिया है, आपको अच्छा लगेगा तभी करिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए धन्यवाद।